ठंड के मौसम में कुछ ऐसी चीज़ें जिनको खाने के बाद बिल्कुल भी ठंड नहीं लगता है। तो चलिए बताते हैं वह कौन कौन सी चीज़ है जिसे खाने के बाद थोड़ा सा भी ठंड नहीं लगता है। हल्दी वाला दूध। हल्दी की एंटीबायोटिक्स प्रॉपर्टीज़ और दूध में मौजूद कैल्शियम, जब ये दोनों एक साथ मिलते हैं तो हल्दी दूध के गुण और भी बढ़ा देते हैं। ठंड से आपको बचाने के साथ साथ हल्दी वाला दूध पीने से नींद भी बहुत जल्द आ जाती है। इसके अलावा यह महिलाओं के पीरियड्स के दर्द को कम करता है, सर्दी खांसी दूर करता है, वजन कम करता है और हड्डियाँ भी मजबूत रखता है। गुड़, ये न सिर्फ पाचन क्रिया को दुरुस्त करता है बल्कि शरीर को सर्दी खांसी से भी बचाता है। कई विटामिन्स, मिनरल्स जैसे फास्फोरस, आयरन, मैग्नीशियम और पोटेशियम से भरपूर गुड़ माइग्रेन, अस्थमा, थकान और बदहजमी में भी लाभ पहुंचाता है। इसी वजह से सर्दियों में रोज़ थोड़ी मात्रा में गुड़ खाना चाहिए। अगर कफ की परेशानी हो तो गुड़ को अदरक के साथ आपको खाना चाहिए। घी, लोगों को लगता है कि घी सिर्फ शरीर को मोटा करता है, लेकिन ये पूरा सच नहीं है। कई स्टडीज में घी को शरीर के लिए हेल्दी माना गया है। ये ना सिर्फ आपके बॉडी को शेप रखने में मदद करता है, बल्कि रोजाना 15 ग्राम घी का सेवन शरीर को गर्म भी रखता है। गर्माहट के लिए ये हल आप घी को खा सकते हैं, साथ ही साथ यह स्किन को ड्राई होने से भी बचाता है। अदरक, अदरक के कई फायदे हैं, जिसमें ये सर्दी, खांसी, पाचन, बुखार, एसिडिटी, ये सब चीज़ों को ठीक करता है। साथ ही ये ठंड से भी आपको राहत देता है। ठंड में ग्रीन टी या नॉर्मल टी में अदरक डालने से आपके शरीर में गर्माहट बनी रहती है, इसलिए आपको इसे भी खाना चाहिए। लहसुन, लहसुन स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है। दिल के स्वास्थ्य के लिए यह बहुत अच्छा है। इससे सर्दी, खांसी, पाचन भी ठीक रहता है। लहसुन शरीर में गर्मी पैदा करती है, इसलिए यह ठंड के लिए एकदम सही है। आप लहसुन को सूप, रस्म, चटनी, सब्जी, दाल में भी डालकर खा सकते हैं। हरी मिर्ची विटामिन सी, ई और फाइबर होने के साथ साथ एंटीऑक्सीडेंट होता है मिर्ची में, जो कि शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। इसे खाने से कैंसर जैसे रोगों से भी बचा जा सकता है। इसे खाने से हमारे शरीर में गर्मी उत्पन्न होती है। इसका तीखापन हमारे शरीर का तापमान को बढ़ाने में काम करता है, जिससे हमारा शरीर अंदर से गर्म रहता है। इसी कारण सर्दियों में यह ठंड से बचाती है। अगर आप इसका सेवन गर्मियों में करते हैं तो यह आपको लू से बचाता है, इसलिए मिर्च का सेवन करना जरूरी है। आप इसे ठंडी में जरूर खाएं। मेथी के पत्ता, मेथी में फोलिक एसिड विटामिन के उच्च होता है। यह शरीर में रेड ब्लड सेल्स पैदा करता है। यह शरीर को गर्म रखने में भी मदद करता है, इसलिए आप ठंड के मौसम में मेथी को जरूर खाएं।
आपको ये जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।